अगर लंबे podcast अच्छे नहीं लगते ना तो छोटे छोटे क्लिप्स आपके लिए हम लेकर आए हैं। ये है TRS clips Hindi. Subscribe. आपको आपको एक थोड़ा इंट्रूसिव सवाल पूछ लूं, सबसे सैड मोमेंट क्या हुई आपकी लाइफ में?
ऐसा। हाँ हाँ पूछो ना पूछो ना। तो मैं अम, वैसे गर्लफ्रेंड ने छोड़ा था, गर्लफ्रेंड ने छोड़ा नहीं था, मतलब एक मेरे को लड़की पसंद थी उसने छोड़ा था, उसमें उदासी हुई थी, बट इतनी ज़्यादा उदासी नहीं हुई थी, मतलब मैं हैंडल कर पाया था। जब मैं कॉलेज से जिस निकला था तो ऐसा था कि मैंने कोई जॉब नहीं ली थी, मैंने डिसाइड करा था एक जॉब नहीं लेंगे, और मेरे बाकी जितने दोस्त थे उन सबकी अच्छी जॉब्स लगी थी, क्योंकि सब सही बंदे थे, कोई यूएस चला गया, किसी के पेरेंट का बिजनेस था या कुछ था, सबकी अच्छी जॉब्स लगी थी। और मेरे, मैं मतलब चेन्नई में था, मेरे मम्मी पापा ने चेन्नई पढ़ने के लिए भेजा था, तो सब साउथ की साइड ही, हैदराबाद की साइड, बैंगलोर, इन सब के जॉब वॉब लगी थी। मैं अकेला बंदा था जो दिल्ली वापस गया था without a job, without anything, और उस टाइम पे तो यूट्यूब भी नहीं चलता था। तो उस टाइम पे ऐसा था कि लाइक सब लोग उंगली उठा रहे थे, हम सब ने बोला था कि लाइक यार चेन्नई जाके हमने बोला तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, इंजीनियरिंग करके अब वीडियो बना रहा है ऐसा टाइप। उस टाइम पे चलती नहीं थी वीडियोस, और उस टाइम पे अब दिल्ली में कोई दोस्त भी नहीं थे, और तो बहुत उदास हो गया था, बहुत लोनली हो गया था, और मम्मी पापा भी हल्का सा एक रेजिस्टेंस थी थोड़ी सी कि यार क्या कर रहा है ऐसा टाइप, और कज़न वज़न सारे सब थे, तो उस टाइम ऐसा था कोई साथ नहीं था, और उस टाइम बहुत मतलब बोलना भी नहीं आता था मेरे को, तो मैं एक्सप्रेस भी नहीं कर पाता था इतने अच्छे से। तो वो थोड़ा उदास पीरियड था। जब मैं लाइक कभी कभार मैं रोता भी था, बट वो आई थिंक वो अगर पीरियड नहीं होता तो शायद मैं जो अभी लाइफ को एंजॉय कर रहा हूँ वो भी नहीं कर पाता। तो बहुत,
मतलब एंजॉयमेंट को एंजॉय नहीं कर पाते,
हाँ, एंजॉयमेंट को एंजॉय नहीं कर पाता। तो एक पॉइंट तक ठीक है, थोड़ा बुरा लगा, फिर मैं सोचा यार अपने आप को ना टाइम देते हैं, दो हफ्ते देते हैं, दो हफ्ते में अच्छे से रो लेता हूँ, दो हफ्ते एक महीना में रो लेता हूँ, इसके बाद नहीं रोऊंगा, इसके बाद रोएंगे बट काम करते रहेंगे, ठीक है। तो मैंने अपने आप को एक महीना दिया था रोने के लिए, यार रोएंगे एक महीना अच्छे से, ठीक है, जितना भी हो गया जो हो गया। तो उस टाइम पे सारी चीज़ें कंपाइल हो गई थी कि लाइक मतलब बंदी भी निकल गई थी लाइफ से, और काफ़ी सारी चीज़ें एक साथ हो गई थी, तो और बाकी सबको सक्सेसफुल देख के भी थोड़ा दुख होता है कि यार ये शिट यार मैं भी शायद ले लेनी चाहिए थी, तो वो था। बट एक महीना रोया मैं, फिर उसके बाद मैं शुरू कर दिया, आगे बढ़ेंगे, काम करेंगे।
फिर काम की वजह से आपको हीलिंग मिल गई।
हाँ हीलिंग बोल लो जो भी बोल लो सही है उसके उसके बाद का सब सही था।
<laughs> अब कुछ सैडनेस फील होता है कि बिल्कुल भी नहीं?
नहीं नहीं फील होता है हंड्रेड परसेंट बहुत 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 टाइम सैडनेस फील होता है। बहुत टाइम कभी कभार लगता है क्या कर रहा हूँ क्यों कर रहा हूँ क्या इसका कोई पर्पस है। इतने लोग मेरे ऊपर रिलाई करते हैं उसकी एंग्जाइटी है। मम्मी पापा के साथ कभी रहता है कभी गर्लफ्रेंड के साथ कुछ हो जाता है और चीज़ें चलती रहती हैं बट
ये ये सब ना पब्लिक को नहीं पता यूट्यूबर्स की लाइफ के बारे में, ये anxiety angle, tension angle, responsibility angle.
हाँ बट ये मतलब लाइक ये सबकी लाइफ में है वो आई थिंक कॉमन है। तो मैं इतना सोचता नहीं।
I feel कि जब आप पब्लिकली अपने करियर को बिल्ड कर रहे हो, आपके फेलियर्स और भी ज़्यादा पब्लिक होते हैं, तो there is there is more to lose.
हाँ हाँ।
ये एक दूसरे को मोटिवेशन देना ही बात है कि ठीक है सबके साथ होता है।
<laughs>
आई डोंट थिंक सबके साथ होता है, क्योंकि मैं मनीष भाई से बात कर रहा था इस चीज़ के बारे में, and he was talking about Unacademy founders Gaurav Munjal, Roman Saini, और uh, मैंने उनको उन, मैं उनसे मिला इन दोनों से, और ये दोनों ना मतलब रात के साढ़े बारह बजे स्ट्रैटेजाइज कर रहे थे when the whole day was the event. ठीक है, मैंने सोचा कि if I was in that place I wouldn't strategize, मैं बकचोदी करता, बट वो लोग स्ट्रैटेजी कर रहे थे। तो जब मैं उनके पास गया, मैंने उनसे पूछा you all always dialled in what, कि मतलब आप लोग हमेशा काम करते जाते हो। एंड उन्होंने कहा कि यार या maybe other than few moments in the day, but yeah. तो जब मैं बॉम्बे लौट आया, मैंने मनीष भाई को कॉल किया और बोला कि they are always dialled in, maybe that's the trade off of building such a big business.
हंड्रेड परसेंट।
तो उन्होंने कहा कि हाँ, पर हर इंडस्ट्री में ट्रेड ऑफ्स होते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि ठीक है, कंटेंट में क्या ट्रेड ऑफ है? तो he said definitely public scrutiny and mental health. तुम लोग समझते नहीं, बट ये बहुत ज़्यादा होता है लाइक तुम लोग की लाइफ में कि one small mistake can blow out of proportion, one small sentence can be taken out of context, बहुत कुछ हो सकता है। पब्लिक स्क्रूटनी बहुत ज़्यादा है, स्पेशली कंटेंट क्रिएटर्स पर।
इसमें मेरा एक और टेंजेंट है मेरा कि होता क्या है कि स्केल बढ़ जाता थोड़ा but at the same time एक दो बंदे हैं, एक बंदे के पास एक बिलियन डॉलर है, दूसरे के बंदे के पास दो डॉग्स हैं। एक बंदा half a billion dollars lose कर देता है और ये पहला वाला बंदा एक डॉग लूज कर देता है। किसको ज़्यादा दुख हो रहा है?
<laughs>
मतलब दोनों को ऑलमोस्ट सेम ही लेट्स से दुख होगा, या हो सकता है जिसने डॉग लूज करा उसको ज़्यादा होगा। तो हमारे इमोशंस की इंटेंसिटी जो स्केल है हमारे जो चीज़ें कर रहे हैं उस पर इतना डिपेंड नहीं करती। तो जो मेरे को चीज़ें फील हो रही हैं, जो घर पे बैठा लेट्स से लड़का है जो एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहा है जिसका क्लियर नहीं हुआ, आई थिंक उसको भी इमोशनली वो सेम इंटेंसिटी फील होगी, बट हो सकता है कि उस लेवल पे चीज़ें लूज नहीं करी हैं तो फील लोगों को मेरे ख्याल से सेम होता होगा।
हम्म।
जो मेरे को फील हो रहा है वो लोगों को भी सेम फील होता होगा, बट लाइक मेरे को ऑफकोर्स एक डिफरेंट टेंजेंट में हो तो मैं अलग चीज़ें फील होती हैं, उनको अलग फील होती हैं, बट हाँ ऐसा मैं सोचता हूँ।
आ, पता है जब बचपन में बड़े इंजेक्शंस लगते थे तो एक क्रीम लगाते थे लोग नंबिंग के लिए।
हाँ।
आपने यूज किया कभी? एक नंबिंग क्रीम होती थी, मतलब अगर आपको,
हाँ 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 थोड़ी सी वो वैसे रुई लगा देते थे उसके ऊपर थोड़ा सा लगाते थे।
हाँ, आ, हमने जस्ट meditation की बात करी और सिद्धीज की बात करी, सिद्धि लाइक सुपर पावर्स की बात करी। एक सिद्धि ये भी होती है कि आप अपने इमोशंस को किसी चीज़ से पूरी तरह से विड्रॉ कर सकते हो। तो ये मैंने स्टार्ट किया लाइफ में, ये मैं तब कहना चाहता था पर मुझे वर्ड्स नहीं मिल रहे थे।
हम्म।
तो मैं इमोशंस, जैसे इमोशंस आपके अंदर एक बैग की तरह होते हैं, एंड आफ्टर अ पॉइंट अगर आपका uh, आपको अपने दिमाग पर कंट्रोल मिल गया तो आप बहुत स्टिंजी हो सकते हो अपने इमोशंस के साथ, यानी कि आप बहुत केयरफुल हो सकते हो कि मुझे कहाँ इन्वेस्ट करना है। तो कोई भी अगर ऐसी सिचुएशन आ गई जहाँ आपने half a million dollars lose किए, आप उस सिचुएशन से अपने इमोशंस निकाल सकते हो।
Can you control anger?
Yes, seriously yes, now और प्रैक्टिस के बाद। और मैंने लाइफ में स्ट्रीट फाइट्स किए हैं, मतलब मैं बहुत ज़्यादा अग्रेसिव बंदा था, बहुत बहुत कुछ किया है लाइफ में एंगर की वजह से।
ओ यार।
वो पूरा अभी control, almost I would say like like कल कुछ हुआ, but it was after maybe maybe like first time in six months.
हम्म।
और एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी में चीज़ें होती रहती।
मैंने एक चीज़ नोटिस करी है, मतलब लाइक ये मेडिटेटिव वाली उसमें मैंने खुद कॉन्शियसली थोड़ा सा नोटिस करा कि ऐसा होता है कि हैप्पीनेस है, सैडनेस है, धीरे धीरे बिल्डअप होती है। जब आप हैप्पी हो रहे हो तो चीज़ें हो रही हैं धीरे धीरे, फिर वो हैप्पीनेस बिल्डअप होती है। उदासी भी धीरे धीरे बिल्डअप होती है, तो उसको आप थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हो। गुस्सा एकदम से आता है, लाइक एकदम से दिमाग में गुस्सा आता है, अब समझ नहीं आता कि आप कैसे कर सकते हो। तो there is some tell tale signs की गुस्सा आने वाला है, बट जब आता है तो उसको कंट्रोल करना मुश्किल है। और ये मैंने ना एक दो लोगों से बात करी जो बहुत टाइम से कर रहे थे, तीस तीस चालीस चालीस साल से कर रहे थे, उन्होंने भी मेरे को ये चीज़ बताई कि गुस्से को कंट्रोल करना मुश्किल है। इफ़ यू सी कि जैसे आप भगवान वाली पुरानी जो होती है स्टोरी मेरे को बहुत पसंद है, रामायण महाभारत सारी चीज़ें, तो उसमें ऐसा था कि जो बड़े बड़े साधुज थे सब थे, वो हमेशा गुस्से में आके श्राप देते थे। और जितने भी और भगवान भी हैं, सबको और कोई इमोशन आपने देखा हो ना देखा हो, सबको गुस्सा आता है। गुस्से को मैं मतलब मैं ऐसे बहुत कम लोगों से मिला हूँ जो गुस्से को कंट्रोल करवाएं। तो मेरे ख्याल से वो चाहे जितना भी meditation कर लो, गुस्सा ना एक ऐसा इमोशन है, जो सबसे ज़्यादा हार्ड टू मास्टर है? अब मतलब गुस्सा आता है, एकदम से आता है।
शायद मुझे इसमें ट्रेनिंग मिल गई है मेरे योगा स्कूल की वजह से, जहां हमें कहा जाता है कि अगर गुस्सा आया मतलब ये आपका, आपके योगा का फेलियर है, तो गुस्सा इज इक्वेटेड विद फेलियर। शायद इसकी वजह से ट्रेनिंग मिल गई है।
हम्म।
But even if I get angry, अगर गुस्सा आ गया, मैं लैश आउट कभी नहीं करता, मैं डायरेक्टली फिर इंजीनियर बन जाता हूँ <laughs> कि ओ हाँ ये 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 एक्स वाई जेड, बट गुस्सा आता नहीं
<laughs> लॉजिकल रीजनिंग वो लगा। हम्म।
शायद, आई डोंट नो।
मेरे को मेरे को आता है गुस्सा, बट वही है, मैं भी लाइक रिएक्ट नहीं करता, बट लाइक हाँ।
जब आप, जब आप खुश होते हो, आप, आपका मुंह ऑटोमेटिकली स्माइल करता है। ओके, अगर आप, आप हैप्पीनेस को फील करते हो या लाफ्टर ह्यूमर को फील करते हो, आप, आप स्माइल करोगे, ये आपके बॉडी का नेचुरल रिस्पॉन्स है। पर ये एक बायोलॉजिकल पाथवे है, नर्वस पाथवे है। लोग कहते हैं, इस डॉक्टर सिड वॉरियर ने कंफर्म किया ये थियरी, जब आप स्माइल करोगे, मतलब मान लो आपको खुशी फील नहीं हो रही है, आप, आपको लाफ्टर फील नहीं हो रहा है, पर आपने फिर भी स्माइल किया, आपका मूड ऑटोमेटिकली एलिवेट हो जाता है, क्योंकि वही नर्वस पाथवे एक्टिवेट हो जाती है, वही हार्मोन्स रिलीज होते हैं।
हम्म।
uh, उसी तरह आई फील कि लोग एंग्जाइटी के बारे में बात करते हैं। एंग्जाइटी की वजह से आपकी हार्ट बीट ज़्यादा बढ़ती है, आपकी ब्रेथ ज़्यादा फास्ट हो जाती है, आप ऐसे ऐसे मतलब पैरों को मूव करने लगते हो। सिमिलरली uh, वो एक नर्वस पाथवे है। और अगर आपने योगा की कुछ चीज़ें सीख ली, योगा निद्रा की तरह, some asanas also help in this, तब you can actually use your body physically और breath work physically to control your mind.
हम्म।
But ऐसी सारी चीज़ें मतलब जब लोग ये spirituality शब्द सुनते हैं ना, they don't understand the biology of it, they don't understand the knowledge in that school. लोग लुक डाउन करते हैं spirituality पे, आई फील।
बट मेरे ख्याल से इम्पोर्टेंट भी है गुस्सा आना, क्योंकि जैसे मैं एक छोटी स्टोरी बताता हूँ कि लाइक um, मैं जब ना कॉलेज में था ना, तो मेरे जब सब्सक्राइबर ये सारी चीज़ें बहुत बहुत ही कम थे, तो मेरे को ना एक um, लोग गीकी रंजीत के नाम से चिढ़ाते थे, ठीक है, भाई गीगी गीगी जी तो भाई अपना टॉप पे है, तू भाई ऐसे पीछे।
<laughs> आप
तो ऐसा ना, like I I have met him, he is like a very nice guy and I used to look up to him, and अब I still he is a great person, I have met him a few times. Um, तो I whenever I get used to get views, तो वो मेरे को चिढ़ाते थे, तो आई नेवर रिप्लाइड। मैं ना उस टाइम पे शांत रहता था और मेरे को बहुत गुस्सा आ जाता था, ठीक है। बट ऐसे over a period of time काफ़ी चीज़ों करने के बाद तो मेरे जब सब्सक्राइबर्स पास हुए थे तो ऐसे स्क्रीनशॉट लेके भेजा था।
हम्म।
तो आई थिंक वो वो it is also to some extent, no offence to any anybody, but like हाँ वो लाइक मैं थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव तो हूँ, but at the same time like I think वो फ्यूल भी करता है काफ़ी सारी चीज़ें। If you don't respond with words और if you put it to work and you let it go through अपने काम को बिल्ड करने में सारी चीज़ें, देयर इज़ अ मोमेंट जहाँ पे वो ऐसा टाइम आता है when you can let's say reply या फिर यू कैन ये कर करने की भी जरूरत नहीं होती काफ़ी सारी चीज़ों में। तो वो वो मेरे ख्याल से वो फ्यूल भी काफ़ी, क्योंकि एंगर में बहुत एनर्जी है। लाइक अगर आपको गुस्सा आ रहा है, आपको रात में नींद नहीं आएगी। You can use it to build things, to do things and to exercise, सारी चीज़ें। तो पता नहीं, हाँ मैं मैं लाइक क्योंकि I think it's all about energy, जो एनर्जी क्रिएट हो रही है तो उसको use you use it as meditate करके you try to use it, वो आंसू आ जाते हैं सारी चीज़ें। आई थिंक इट्स वो यूज़ करनी पड़ती है, अगर if you don't use it तो थोड़ा सा दिक्कत होती है।
तो ऑनेस्टली लॉन्ग टर्म में इलनेस हो जाता है, सिकनेस हो जाता है।
हाँ हाँ, मैंने ये भी देखा है कि अम, जो लोग नेगेटिव बहुत ज़्यादा बोलते हैं उनको बीमारियां जल्दी होती हैं।
हम्म।
I don't know if you noticed.
हाँ, आई मीन ये हंड्रेड परसेंट सच है, क्योंकि आप वो फ्रीक्वेंसीज को अट्रैक्ट कर रहे हो।
हाँ।
TRS Clips हिंदी के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तों, लव टू यू ऑल। नीचे हमने लिंक किया है इस पूरे के पूरे podcast को, यानी पूरे एपिसोड को, उसके नीचे हमने लिंक किया है एक ऐसी प्लेलिस्ट को जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा।